Welcome back. आप देख रहे हैं एजेंडा 360। हमारे आज मेहमान हैं Sharmila Farooqi साहिबा। हम बात कर रहे हैं Karachi की प्रॉब्लम्स की और अभी तक हमने ये आइडेंटिफाई किया है कि जी ये सियासी प्रॉब्लम है। मेरी नज़र में Haider Waheed इससे डिसएग्री करते हैं और Shrmila साहिबा भी शायद डिसएग्री करें। ये एक लसानी प्रॉब्लम इस तरह है कि अब हम हमारी सियासत ने, हमारी सियासतदानों ने और सियासी जमातों ने लसानियत को फ़रोग़ देते हुए या कौम परस्ती करते हुए दरार डाल ली है माशरे के अंदर और वो इस हद तक अब डल गई है कि उसको जोड़ना जो है वो सियासी जमातों की बस की बात रही नहीं है। इसको मैं एक्सप्लेन करने के लिए एक एग्जांपल देना चाहता हूँ। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा साहिबा की शहादत हुई, पाकिस्तान ना खप्पे भुट्टो खप्पे के नारे लगे। लाड़काना में एक फ़िज़ा थी खौफ की, Karachi के अंदर हर आदमी को मौका मिल गया, मौका परस्त जो है वो कोई गाड़ी देखी उसको जला दिया, कोई गाड़ी देखी उसे तोड़ दिया, कोई मिला उसे मार दिया, कोई मिला उसको लूट लिया। इस दौरान दूसरे दिन मैं अपने घर के अंदर, I was refuged in my house, मैं अपने घर के अंदर फंसा हुआ था, तो मस्जिद से ऐलानात हो रहे थे मेरे घर मेरे घर की मेरे इलाके की मस्जिद में। मुझे आवाज़ नहीं आ रही थी। मेरी Shrmila साहिबा, मेरी घर की पानी की मोटर चल रही थी, तो मैंने वो मस्जिद के ऐलान पे तो गौर नहीं किया। मेरे पड़ोसी ने आके घंटी बजाई, उसने कहा यार ये पानी की मोटर बंद कर दें आप। मैंने कहा क्यों? तो कहते हैं आपने वो सुना नहीं मौलाना साहब क्या कह रहे हैं? तो मौलाना साहब फरमा रहे थे कि हज़रात पानी पीना छोड़ दें क्योंकि वो सिंधियों ने पानी में जहर मिला दिया है। उनको कोई ये कोई ख़बर नहीं थी उन्हें ऑब्वियसली, लेकिन उनकी जो लिमिटेड इंटेलिजेंस इजाज़त देती थी उसके अंदर इतनी नफ़रत की गुंजाइश थी कि वो ये समझे इन्होंने दरियाए सिंध के अंदर इतना जहर डाल दिया है कि सब Karachi वाले मर जाएं। तो ये कोई कोई वजह होती है ना ऐसी।
देखें, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं Moiz, और मैं बात आपकी बात से इत्तेफाक करूंगी कि माजी में ये लसानी लसानियत को, सूबाइयत को ये ये तासुब दिया गया अपनी अपनी स्ट्रेंथ को और स्ट्रेंथन करने के लिए, ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि अनफॉर्चुनेटली यहाँ क्या हो गया, यहाँ इंडिविजुअल सेंटर्स ऑफ पावर बन गए। जैसे आपके घर की आ, करीब जो मस्जिद थी उसके जो आ, इमाम थे उन्होंने ये बात कह दी। अब उन्होंने उन्होंने सुनी या कही या किसी ने कही, लेकिन उन्होंने कह दी ना, तो एक खौफ आ गया या ईजाद कर ली ना, मतलब उन्होंने खुद ये सोच लिया कि ही इज़ एन अथॉरिटी और वो ये बात कह सकते हैं।
या ईजाद की।
पूरा मोहल्ला या पूरा एरिया तो परेशान हो गया ना, एंड कुछ लोगों ने बिलीव किया होगा, कुछ लोगों ने नहीं किया होगा। अनफॉर्चुनेटली हम इनफरादियत से नहीं निकल रहे, इनफरादियत के बाद हम सूबाइयत से नहीं निकल रहे, हम पाकिस्तान की बात नहीं करते।
लेकिन एक आप चीज़ बताएं कि जो मेरा और Moiz का डिसएग्रीमेंट है वो इस हद तक है कि मैं समझता हूं कि अगर यही पार्टीज़ जिन्होंने इस इशू को इतना बड़ा बनाया है अगर वो रिसीड करें तो ये we are not at a point of no return, this can be rectified. और ये नफ़रतें अवामी लेवल पे इतनी नहीं हैं, डिवीजन ज़रूर हैं, लेकिन ये नफ़रतें पॉलिटिकल डिफरेंसेस की वजह से इतनी ज़्यादा आई हैं और यही पॉलिटिकल पार्टीज़ इसको कम करने में बहुत एक मुस्बत किरदार अदा कर सकती हैं अगर चाहें।
हैदर, पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं। देखें, जिन्होंने ये क्रिएट किया है वही इसे ख़त्म कर सकते हैं। आपने पाकिस्तान ना खपे की बात करी, आपने बिल्कुल सही बात करी है, ये नारा लग रहा था।
लेकिन हमने अपने माजी से सीखा, पीपल्स पार्टी ने उस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब ने क्या नारा लगाया, पाकिस्तान खप्पे। उन्होंने नहीं कहा कि सिंध खप्पे या फलां नहीं।
वो उस वक्त की सियासत थी Shrmila साहब।
देखें, you have to you have to give
नहीं, peoples party federation की पार्टी है,
उसके
you have
उनकी उनकी
बाद कितनी दफ़ा सिंध कार्ड खेला,
to give नहीं देखें ये एक ये दूसरा एक बहुत
सियासत को, हाँ सिंध कार्ड ज़रूर खेलते हैं, सिंध कार्ड
उसके बाद खेला।
बड़ा मसला है।
तो खेलते हैं,
ये जो Moiz ने भी बात करी ना, ये दूसरा बहुत बड़ा अहम मसला है कि हम अब एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं हैं।
एक एक बात कह दूं आपसे, आपको इंटरप्ट करना एक बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा।
अगर कोई honestly with dedication with sincerity कोई बात करता है तो हम वो कहते हैं नहीं जी वो तो फलां अपनी मफाद के लिए किया होगा।
Shrmila साहिबा please. नो फेल्ड।
हमने एक हमारा एक एक मैं माजरत के साथ not necessarily to you but एक हमारा एक मेंटल ब्लॉकेड हो गया है। हमने कहते जी सियासतदान तो है ही बुरे, उनको तो गोली मारो निकालो, हो गया है ना।
बट ये मेंटल ब्लॉक करवाया है ना इतने सालों के झूठ ने सियासतदानों के।
मैं मैं नहीं कह रही विदाउट रीजन, ये इस नहज पे हम आज आ गए कि एक तो हम सियासतदानों को कहते हैं झूठे मक्कार हैं, उनको तो बाहर निकालो, उनकी
बिल्कुल आ गए,
आपको मैं बताऊं मेरी सियासतदानों के बारे
बात सुननी नहीं है।
झूठे तो सब हैं,
में क्या परसेप्शन है।
मौलवियों को हम कहते हैं कि जी
झूठे सब हैं।
Haider Waheed, कल मैं एक टीवी शो देख रहा था
मौलवी सिनोनिमस हो गया एक ऐसे नाम से कि जी मौलवी तो पता नहीं क्या जहाद और तबलीग और ये ये गलत चीज़ें जो हैं इसकी तरफ हमें जो है गामज़न करें।
नहीं, जिहाद तबलीग तो अच्छी चीज़ है, बट उनका गलत तरह से इस्तेमाल करना, जी बिल्कुल हुआ है, बिल्कुल हुआ है,
देखें है गलत इस्तेमाल करना, क्योंकि इस्तेमाल हुआ है ना, इसलिए आज हम मौलवियों की बातों को भी सीरियसली नहीं रहते।
Shrmila साहिबा, देखें कल मैं एक शो देख रहा था, फरिया कर रही थी समा पे, उनके पास थी फिरदौस आशिक अवान साहिबा और एहसन इकबाल साहब।
बिल्कुल हुआ है।
और फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने बड़े सिंसियरली पहले मिनट में प्रोग्राम के कहा कि देखें ये ब्लेम गेम का वक्त नहीं है, और मैं एक दो मिनट के लिए मेरी अटेंशन डाइवर्ट हुई तो तीसरे मिनट में वो ब्लेम कर रही थी एहसन इकबाल साहब की हुकूमत को कि आपके ज़माने में भी यही हुआ था। तीन मिनट के लिए सिंसेरिटी थी। मुझे सियासतदानों से ये शिकवा है कि ब्लेम गेम का वक्त नहीं है, कहना भी एक ब्लेम गेम का हिस्सा है और उसको इस्तेमाल करना है, और मौका परस्ती ज़रूर है। इस वक्त भी देखें लोग जो मर रहे हैं ना, उनकी ज़िंदगी की कोई कोई कदर नहीं है,
देखिए आज मैं इसीलिए जब यहाँ बैठी हूँ क्योंकि आप दोनों बड़े समझदार लोग हैं और यहाँ पर ना मैं किसी जमात का नाम ले रही हूँ, ना मैं किसी एक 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 ज़बान बोलने वाले का नाम, because this is what has created the problem, this is the root cause.
क्योंकि आप
कि हम तो नहीं कहते कि जी हम पाकिस्तानी हैं, हम तो कहते हैं जी हम सिंधी हैं और सिंध के अंदर भी हम फलां ज़बान बोलने वाले हैं।
बट ये चीज़ कैसे जाएगी, ये ये चीज़ कैसे जाएगी?
ये इशू है। देखिए इसके इसके लिए ग्रास रूट लेवल के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा वर्किंग करनी पड़ेगी।
दो तरीके हैं इसके।
देखिए ऊपरी लेवल पे ऊपरी इंसाफ होना चाहिए अक्रॉस the board.
इंसाफ, इंसाफ होना चाहिए। इंस्टीट्यूशंस अगर अगर फेयर होंगे सबके लिए तो
मैं ये कहती हूँ across the board criminal elements कहीं भी हो, कहीं भी हो, पकड़ें, बंद करें, ट्रायल करें, अदालतें भी आ जाती, ट्रायल करें और जो है सज़ा और जजा का तयन होना चाहिए।
लॉ एंड ऑर्डर लेवल पे तो जाहिर है कि कोई नहीं डिसएग्री कर सकता इसलिए
Haider Waheed आप कहते रहते हैं ना इंसाफ होना चाहिए,
पुलिस, अच्छा देखिए पुलिस
जी
इंसाफ सिर्फ नहीं होना चाहिए, सरकारी इंसाफ होना चाहिए, ये निजी इंसाफ नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से we are in this mess.
इतनी पुलिस इतनी पोलिटिसाइज हो चुकी है।
ये जो प्राइवेटियर जस्टिस होता है ना कि जी इन्होंने आपके साथ ऐसा किया, आप आए हमारे साथ, आप तो हमारी नस्ल के हैं, ये भी सियासी जमातें ना, आप ये कह नहीं रहे, लेकिन जो परसेप्शन ऑफ जस्टिस इस वक्त Karachi में है, if I am not wrong, कि अगर मैं उर्दू स्पीकर हूँ तो मैं अपना जस्टिस अपनी जमात से जाके लूँगा, अगर मैं पश्तून हूँ तो मैं अपना जस्टिस अपनी जमात को जाके कहूँगा, अगर मैं सिंध का सेटलर हूँ, बलूचिस्तान का सेटलर हूँ, या फिर मैं यहाँ पे मकरान कोस्ट से आया हूँ तो मैं पीपल्स पार्टी से जाके कहूँगा कि जी मुझे इंसाफ फराहम करवाइए।
नहीं तो उस जस्टिस की तो मैं नहीं बात कर रहा, मैं तो हाँ।
और मेरा उस वक्त मकसद ये नहीं होगा कि मैं कोर्ट लेके जाऊँगा।
नहीं तो ये ये तवक्को आपको इंस्टीट्यूशन से और अपने मुल्क और स्टेट से रखनी चाहिए, और जिस दिन आपको एतमाद अपने स्टेट पे होगा वहाँ ये फ़र्क जो है कम हो जाएंगे।
अमेरिका में ये हुआ, मैं कहता रहता हूँ कि आयरिश अमेरिकन और इटालियन अमेरिकन साथ भी नहीं रहते थे शुरू में, लेकिन जब एक अमेरिकन स्टेट उभरा, एक इंस्टीट्यूशंस उसके बने, तो the real thing became being American.
कोई कोई हर्ज नहीं है हैदर।
It जी।
देखिए यहाँ पर मैं बताऊं, अमेरिका में क्या होता है, individual, one individual is more important than the state. Individual, आप an individual can stand and say कि जी I am an American और मेरे साथ स्टेट ये कर रहा है, और कोर्ट्स वहाँ की हमेशा एक इंडिविजुअल को प्रायोरिटी देती हैं। अमेरिका में individual is more important than the state. यहाँ पर क्या होता है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि अगर मेरा ताल्लुक सिंध से है और मैं सिंधी बोलता हूँ या मैं उर्दू स्पीकिंग हूँ, बाहर से हैं, ये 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 इशू नहीं है और होना नहीं चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यही इशू है, यही प्रॉब्लम है।
वो कल्चरल हद तक कोई मसला नहीं है।
आज हम साथ मिलके बैठ के बात नहीं कर सकते। आप अपने शो पे बुलाएं सबको, आप बुला लें जमात इस्लामी को, आप बुला लें नून लीग को, आप बुला लें peoples party, M Q M, A N P, चलें इन लोगों को बुला लें, और दो मजहबी जमातों के नुमाइंदे बुला लें। आप देखें इतना झगड़ा होगा, इतना झगड़ा होगा, इतना झगड़ा होगा कि आपको प्रोग्राम बंद करना पड़ेगा, साथ नहीं बैठ सकते। ये बातें बड़ी होती हैं, एपीसी बुला लें, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बुला लें, उसकी ज़रूरत नहीं है,
टेबल हो वो भी गोल हो, ताकि कोई बड़ा ना हो छोटा ना हो।
उसकी ज़रूरत नहीं है, उसकी ज़रूरत नहीं है ये सब तमाम चीज़ें करने की। We have to learn to coexist with each other. देखिए अगर किसी की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, घट रही है, तो ये एक हकीकत है।
चलें, ये बातें तो हम सुन रहे हैं, ये बातें हम सुन रहे हैं, बिल्कुल सही कह रही हैं, लेकिन अब practically what's the step forward?
Practically देखिए स्टेप फॉरवर्ड ये है कि मैं आपको बताऊं कि इस वक्त एक तो पुलिस में कोई मोटिवेशन नहीं है, कोई मोटिवेशन पुलिस में नहीं। क्या होता है कि पुलिस इतनी पोलिटिसाइज हो गई ओवर the years, इतनी पोलिटिसाइज हो गई, अगर आप उनको फ्री हैंड भी देते हैं कि जाओ कार्रवाई करो अक्रॉस द बोर्ड, तो वो नहीं करते। क्यों? उनको पता किसी न किसी पुलिस वाले का कहीं ना कहीं एफिलिएशन है।
लेकिन ज़्यादातर का तो आपके साथ होगा ना, पीपल्स पार्टी के साथ, तो आपकी बात तो सुनेंगे ना वो।
Not necessarily, not necessarily. कुछ कुछ का हमारे साथ है, कुछ का दूसरी जमात के साथ है, कुछ का दूसरी जमात के।
लेकिन वो ये ज़रूर सोचेंगे, वो ये ज़रूर सोचेंगे कि कल को दूसरी पार्टी ने भी पावर में अगर आ गई तो फिर इनका क्या हो।
आप देखें मेरी बात, एक सेकंड मेरी बात सुने, आपके यहाँ पर तीन कैमरामैन खड़े हुए हैं, इन तीनों में से हर एक अलग अलग किसी जमात से उनकी एफिलिएशन होगी और वो उसी की बात करेंगे, सही या गलत, राइट और रॉन्ग, वो अपनी जमात की ही बात करेंगे।
लेकिन कैमरे का काम तो अपना वो कर रहे हैं ना।
नहीं, कैमरे का काम कर रहे हैं, लेकिन देखें ना, ये तो
हम तो पुलिस से कहते हैं आप वोट जिसको मर्जी दें बट अपना काम तो करें।
गुड पॉइंट यार Haider
देखें, ये एक cameraman really doesn't make a difference in the law and order situation, in the biggest scheme of things they don't.
नहीं, but in the show he makes a difference, in whatever he is doing he makes a difference.
भाई वो शो से बाहर निकल के अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ किसी के खिलाफ, तो वो वहाँ से उठ के मेरा गला नहीं दबा सकते।
Concept तो सेम है।
लेकिन जो कारकुन है, जो ग्रास रूट लेवल पे हैं,
नहीं नहीं, लेकिन आप अगर इस माइक को थोड़ा आप जरा कैमरे के फोकस से हटें, वो फौरन आपसे कहेगा कि इधर हो या कैमरा अपना हटाएगा। मतलब वो अपने दायरे कार के मुताबिक काम तो कर रहा है।
अपना काम तो करेगा, अपना काम करेगा, अच्छी तरह करेगा।
देखिए मैं आपको ये बात बताऊं कि मैंने आपको एक छोटी सी एग्जांपल दी, लेकिन जब आप ग्रास रूट लेवल पे जाते हैं ना, जब आप सियासी बात करते हैं, जब आप बात करते हैं कि सियासी कारकुनों की बात करते हैं, फिर वो बर्दाश्त नहीं करता है, वो बर्दाश्त नहीं करता। और अनफॉर्चुनेटली ये हमारी इतनी बड़ी बदकिस्मती है कि everybody is become trigger happy. ये बात वो ज़माने चले गए कि जी गुस्सा आया तो मार दिया, झगड़ा कर लिया, गिरबान पकड़ लिया। अब तो बंदूक निकलती है और ठा गोली लगती है और वहीं चित, और वहाँ से पीछे दो खड़े होते हैं, वो इधर गोली मारते हैं, छः इधर मार देते हैं। तो इट्स सो अनफॉर्चुनेट। हम सब बैठ के बातें करते हैं डी वेपनाइजेशन की, we all talk about de weaponization होनी चाहिए जी, असले से पाक होना चाहिए। करता कौन है?
उनका मौक़िफ़ तो सुने। वो पार्टी जमातें कहती हैं भाई डीवेपनाइज करोगे तो हमसे दो ले लोगे, उनसे एक ले लोगे, फिर जो बाकी हमारा इम्बैलेंस हो जाएगा।
वही बात है ना, बेसिक ट्रस्ट डेफिसिट है, ये एक मेंटल ब्लॉकेड है।
वो trust deficit fostered over 60 people dying every day.
सियासतदान सियासतदानों की बात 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 माननी नहीं है, वो तो झूठे हैं, मक्कार हैं, उनको निकालो। और हम क्यों शुरू करें, वो शुरू करें, हम तो बाद में देंगे, वो पहले रखें। और फिर आप बात करते हैं कि लाइसेंस असला जमा करा दें, लाइसेंस असला आप जमा करवा लेंगे, जो जो अनलाइसेंस्ड है वो आप कैसे निकालेंगे?
अच्छा, पॉलिटिकली क्या हाल है अब? पॉलिटिकली क्या हाल है? अच्छा, आज सारे असला ले लिया, डंडे अब चलें, सारा असला ले लिया, डंडे अब इन लोगों के बाद लड़ेंगे ये फिर भी अंटिल पॉलिटिकली नहीं ये इशू रिजॉल्व होता,
फिर भी लड़ेंगे।
ये आपने बहुत
देखिए
वो किस तरह होगा?
बड़ी सपोजिशन दे दी एक सेंटेंस में, ये कभी नहीं होने वाला।
बात यह है, बात यह है, अगर पुलिस पुलिस बेचारे, देखिए police की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है,
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि I am trying to identify the real problem to not be guns necessarily but the political issue. If the
it is a political
The
political issue
issue.
problem is guns, क्योंकि आप अगर डंडे हैं ना तो आप किसी की पिटाई लगा देंगे, वो अगले दिन होगा, जिंदा होगा, इंसान होगा।
गोली तो गोली तो मार दी ना, मर गया।
नहीं नहीं, लेकिन दो दिन बाद मर जाएगा। देखें, इशू पॉलिटिकल है पहले, लॉ एंड ऑर्डर का तो है ही है, उसमें तो दो राय नहीं है, पॉलिटिकल में दो राय हैं। लॉ एंड ऑर्डर में तो सब ये कहेंगे कि भाई जो क्राइम ऑफेंस कमिट करता है उसको आप पकड़ें, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, चाहे वो जिस
अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, एक एक और चीज है
I will
पार्टी से भी हो।
Haider,
take a city full of 300,000 people जिनके पास डंडे हों, बजाय इसके कि एक शहर में
Of course that is a preference, but the point is not कि जाहिर है de-weaponization is a good thing, but that in itself will not be enough.
डंडे भी क्यों हो, डंडे भी क्यों हो?
डंडे मेरी नज़र में इस वक्त एक जन्नत है, एक यूटोपिया है कि Karachi में तीन लाख डंडे वाले हैं।
बिल्कुल है, लेकिन डंडे हम डंडे भी क्यों मारे एक दूसरे को, डंडे भी क्यों?
बट ये डंडे और बंदूकों की बात नहीं, हाँ ये इशू है, ये इशू है कि हम हम एक ऐसी रिकन्सिलिएटरी स्टेट पे क्यों नहीं आ सकते जहां हम एक दूसरे को सियासी तौर पे और सम, और सोसाइटी लेवल पे तस्लीम करें, मजहबी तौर पे तस्लीम करें।
हमने रहना है यहाँ पर, हमने रहना है यहाँ पर। और मजहबी तौर पे, मजहबी तौर पे हम एक दूसरे को तस्लीम करें, वो वो एक्सेप्टेंस नहीं आ रही है।
अब मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं है ये। देखें, स्टेट आपका और इंस्टीट्यूशन जब स्ट्रांग नहीं होंगे तो सब अपनी प्राइवेट जस्टिस अपनी अपनी पॉलिटिकल पार्टी से ही और उनके थ्रू ढूंढेंगी।
आप बिल्कुल करेंगे।
कोर्ट्स होते हैं तो भाई, कचहरियां होती हैं, कोर्ट्स,
देखिए नहीं, एक और चीज़ है, एक और चीज़, आप ये इंटॉलरेंस का आप अंदाज़ा लगाएं, मॉब वायलेंस देखें, आप डाकू आप पकड़ते हैं, आप कहते हैं पुलिस के पास लेके जाएंगे, वो छोड़ देगा रिश्वत लेके, यहीं मार दो उसको।
और बेहतर काम करते हैं।
तो ये पूरी साइकी पूरे माशरे में डेवलप हो गई है।
ब्रेकडाउन है, ये ब्रेकडाउन है, सिस्टम में ट्रस्ट नहीं है, सिस्टम में ट्रस्ट नहीं है।
System has broken down, and why it has broken down? Because over the years you have not allowed your system to flourish. You have not
तो आपकी हुकूमत के अंदर
तो यार we're allow we're
allowed your system to strengthen.
नाउमीदी इस हद तक क्यों है?
sorry we're allowing it now.
It no, it will no, you three years, two years, five years, no, it will take years and years and years.
You're making it worse, aren't you? But are you on the bend? Are you actually recovering?
देखिए, हमने, मैं अपनी जमात के हवाले से बात कर सकती हूँ, हतमी तौर पर मैं किसी और के बारे में तो जवाबदेह नहीं हूँ।
Have you turned the corner?
हम तो पॉलिसी जब लेकर आए, रिकंसिलेशन क्यों लेकर आए सिंध में भाई, हमने इन लोगों को क्यों मिलाया? नहीं हैदर, आप बिल्कुल मुस्कुराएंगे, अब आप, मुझे पता है आपकी मुस्कुराहट से ये तासुर आ रहा है कि ये कि क्या बकवास कर रही है।
नहीं, मैं ये आ रहा है कि रिकंसिलिएशन रिकंसिलिएशन सौ नंबर, लेकिन reconciliation for political to to make sure you hold on to political power एक चीज होती है, और सब्सटैंटिव रिकंसिलिएशन जिससे आप
देखें, हमने हमने आप लोग हमेशा हमें इल्ज़ाम ठहराते थे कि जी आप रिकंसिलेशन जो है अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए कर रहे हैं।
MQM आपसे अलग होने जा रही है, अभी तक हतमी तौर पे नहीं हुई है, इस्तीफे उनके एक्सेप्ट इस्तीफे एक्सेप्ट नहीं हुए ना,
नहीं हुई है। वो आपने कार्टून देखा था गिलानी साहब एक बंदे को MQM के यूं करके पकड़े हुए कह रहे हैं कि MQM स्टिल विद अस, वो बंदा नहीं था, वो कपड़े वो कपड़े थे।
और वो खाली है, कपड़े पकड़े हुए, बिल्कुल। अब अब आप यही समझ लें कि ऐसा ही कुछ हाल है, लेकिन फिर भी हम हम जो है जाते जाते भी उनको पकड़ के वापस लाना चाहते हैं कि भाई खुदारा इस मुल्क, इस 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 सूबे, इस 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 देखिए इस इस शहर की खातिर वापस आ जाएं।
जरदारी साहब सदर पाकिस्तान मिले इशरत इबाद साहब से दुबई में कल।
बात यह है, आप कहते थे रिकन्सिलेशन जो है इक़्तिदार को तूल देने के लिए आपने शुरू की है। पाँच चार दिन हुए, चार दिन में नब्बे लाशें आपने देखी हैं, तो क्या वो रिकन्सिलेशन बेहतर नहीं थी? हम आज भी ये कहते हैं, हम आज भी ये कहते हैं,
आप मुझे ये कह रही हैं कि अगर सियासी जमातें साथ नहीं चलती तो नब्बे लोग मर जाते हैं, और अगर सियासी जमातें साथ चलती हैं तो कोई नहीं मरता।
सियासी, देखिए सियासी जमातें साथ चलने की भी बात यहाँ पर नहीं, जब तक आप रिकनसाइल नहीं करेंगे। देखिए वो टॉलरेंस, जब आपकी अपने लीडरान बैठ के एक दूसरे के खिलाफ बात करते हैं, टीवी चैनल्स पे भी, प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी, आप अपने कारकुनान को नहीं रोक सकते भाई, नहीं रोक सकते।
तो ये MQM की ग्रीवियंस क्या है आपको छोड़ने की, क्या ग्रीवियंस है?
देखिए अपेरेंटली तो वो एक इलेक्शन की सीट थी कश्मीर की, लेकिन देखिए हमारा मौक़िफ़, इल्तजा, गुजारिश भी यही है कि देखिए इतना बड़ा इशू नहीं था, आज नहीं, बहुत सारी अंडरलाइंग ग्रीवेंसेस हो सकती हैं।
तो वो तो अब 20 जुलाई को हो रहे हैं। Then what's the real issue then? Is it because they think कि ये वो समझ रहे होंगे कि ये ट्रेलर है, हो सकता है वो समझता हूँ ये ट्रेलर है और आगे जाके इलेक्शन में भी आपने सीटें मांगनी है कि नहीं ये डिस्ट्रिक्ट वेस्ट से दो, ये हमें दो, वहाँ की ये एक हमें दो, तो उन्होंने कहा भाई पंगा अभी से डाल दो।
I I am not, I can not answer for them, वो खुद वो खुद ही आके बता सकते हैं।
ऐसा है क्या?
भाई कोई देखें, कोई गुनाह तो नहीं है ना। रज़ा हैदर शहीद हुए M P A M Q M के, हमने थ्रू रिकंसिलेशन वहाँ कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं किया।
तो ये तो एथिक्स है, उनसे सीटें मांगना on basis of distribution ethics नहीं है।
हमने कोई अनएथिकल, गैर आइनी, गैर कानूनी, गैर जमहूरी बात नहीं की। हमने कहा जी दो सीटें हैं, हम हम इत्तेहादी हैं, इस सीट पे आप अपना कैंडिडेट खड़े करें, हम अपना नहीं खड़ा करते, इस सीट पे हम अपना खड़ा करते हैं, इस सीट पे यार मैं कहती हूँ कि हम नहीं थे, हम किसी चीज़ के दावेदार नहीं है, लेकिन हम ना वो ना हम,
बट दावेदार उन दो सीटों की आप नहीं थी ना, फर्क ये है।
वो तो कहते हैं आप लोगों ने बदमाशी की है बेसिकली।
एक सेकेंड मुझे बात कंप्लीट कर। हमने कहा जी इस सीट पे हम अपना कैंडिडेट खड़े करते हैं, आप अपना ना करें। देखें किसी भी सीट के या किसी भी एरिया के या किसी भी ख़ित्ते के जागीरदार ना वो है ना हम हैं। ये चीज़ें जब आप आपस में रिकनसाइल करके ऑन अ लार्जर एजेंडा आप साथ चल रहे होते हैं तो ये चीज़ें होती हैं, ये बातें होती हैं, सीट एडजस्टमेंट्स होती हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं, कोई बुरी बात नहीं है।
नहीं, but was there a threat attached?
There was no threat attack, there was there was no threat attack.
Because एक तो होता है रिक्वेस्ट होती है कि यार आप एक यहाँ बिठा दें, वो एक अलग बात, बट होता है यहाँ नहीं बिठाया तो पिटाई होगी तुम्हारी।
आप समझते हैं कि मैं, हम, मेरी जमात या या कोई और, देखिए उन्होंने कहा, देखिए पहले तो मैं बात वाज़े करूं, कोई किसी को यहाँ थ्रेट नहीं करता और ना कोई किसी इस पोजीशन में है कि कोई किसी को थ्रेट करे।
तो माफ़ी क्यों मांगी रहमान मलिक साहब ने?
ये ये कोई डंडे का जोर नहीं चल रहा है।
इस पोजीशन में तो आप हैं, पीएमएलक्यू के इत्तेहाद के बाद आप इस पोजीशन में हैं MQM के साथ।
दूसरी चीज़ ये है, नहीं, दूसरी चीज़ ये है कि रहमान मलिक साहब ने जहाँ तक माफ़ी मांगी, देखिए अगर किसी की दिल आज़ारी होती है तो मैं माफ़ी मांगती हूँ, आप माफ़ी मांग सकते हैं। अगर किसी को कोई बात बुरी लग गई हमारी कहीं भी, किसी हमने एक एक कॉन्टेक्स्ट में कही, उन्होंने किसी और कॉन्टेक्स्ट में ले ली, किसी से अगर कोई बात बुरी लग गई तो हमको हमारी कोई हमारी कोई मारूसी दुश्मनी तो नहीं है, हमारी कोई ख़ानदानी दुश्मनी तो नहीं है।
आपने कहा पुलिस मायूस है, डीमोटिवेटेड है, पुलिस अपना काम नहीं करना चाह रही, तो अगर आप ये मान रही हैं कि
पुलिस डीमोटिवेटेड है। I tell you why the police is demotivated for two reasons. पहली बात तो ये है कि दे एफिलिएटेड, वो कहते हैं जी आज ये हैं कल कोई और होंगे, हम क्यों उनसे जो है बुराई कर लें, आज ये हुकूमत में है कल कोई और, ये कल ये दूसरे वाले आ जाएंगे, आज हम इनके बंदे पकड़ें कल ये हमें आके मारेंगे, हमारी पोस्टिंग, ट्रांसफर, प्रमोशन, ये चीज़ें हैं, ये
सही सही है, सही सही कह रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल ये बहुत बड़ा इशू है।
पुलिस इसलिए भी डिमोटिवेटेड है इसलिए कि ये चंद दिन होते हैं जिसमें हलाल की कमाई होती है।
हकीकत है। दूसरी चीज़ ये, आप पकड़ते हैं, आप पकड़ते हैं, आप पकड़ते हैं अगर दहशतगर्दों को, टारगेट किलर्स को, अदालत में जाते हैं, वो छुटाते हैं, छुट के बाहर आ जाते हैं, उसके बाद उन्हीं के घर वालों को थ्रेटन करते हैं, उन्हीं को गोलियां मार के मार देते हैं। तो ये एक एक विशियस सर्कल है जिसमें हम फंस चुके हैं, इसमें हमें इंस्टीट्यूशनल चेंजेस करने पड़ेंगे।
इसका हल पता है क्या है? अगर पुलिस को आप Politics से और आप हुकूमत वक्त ये इस तरफ इकदाम कर सकती हैं, Politics से डिवोर्स कर सके कि वो कोई इलीगल ऑर्डर नहीं सुने और जो भी उनका लीगल मैंडेट है वो फॉलो करें, चाहे ऊपर से कोई भी बात आती है, तो अगर ऐसा हो सकता या हो रहा होता तो ये इशू नहीं होता।
उसके बावजूद बिल्कुल अगर ये साला साल से कई तवील अरसे से ये हो रहा होता, हम तो शुरुआत कर चुके हैं, लेकिन मैं उसमें प्रॉब्लम आपको बता रही हूँ जो होती है।
नहीं, अब कहीं तो शुरू होगा ना, अभी तो आप ही शुरू करेंगी। आप खुद कह रही हैं वो इतनी डिमोटिवेटेड है पुलिस,
देखें हम बात करते हैं, हम जब बात करते हैं बिल्कुल डिमोटेड है, वो कहते हैं जी, हम जब बात करते हैं कहते हैं जी, कहते हैं जी बात सुने, आप लोग
एक बात बताइए,
तो ये तो आपकी मिस गवर्नेंस है ना फिर।
तो माजरत के साथ डेढ़ साल बाद चले जाएंगे, फिर कौन आता है, हम आज पकड़ेंगे कल वो हमें डंडा मारेंगे, गोली मारेंगे,
एक सही है, सही, पुलिस की लिमिटेशंस हैं। एक बात बताइए, ये एफसी वाले जो ला रहे
नहीं, ये
हमें बैठा
हैं,
हकीकत
देंगे घर पे, ये
Haider Waheed, मुझे
है, लेकिन इसमें कसूर किसका
हकीकत है,
एक ज़रा इंपॉर्टेंट सवाल है, सॉरी,
है? जी
हम सबका कसूर है।
ये रहमान मलिक साहब समझते हैं कि हर मसले का हल जो है वो एक एक्सटर्नल फोर्स ले आना है। इस दफ़ा उन्होंने सही समझा कि वो फ्रंटियर कांस्टेबलरी ले आएंगे। खरोटाबाद के अंदर फ्रंटियर कांस्टेबलरी को पुलिस वाले ने फ़ोन करके कहा दहशतगर्द आ रहे हैं, वो ठक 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 गाड़ी रुकने से पहले वो चार जो हैं वो भेज दिए गए दुनिया से। ट्रिगर हैप्पी आप अगर इन पॉलिटिकल पार्टीज के कारकुनान को कहते हैं तो वो तो नेक्स्ट लेवल है,
रेंजर्स का पिछले दिनों सरफराज शाह का वाकया आपके साथ, बट बट
वो तो चलें रेंजर्स, आप आप रेंजर्स को कंपेयर ही नहीं कर सकते। फ्रंटियर कंस्टेबलरी शूट फर्स्ट।
बट मैं मैं नहीं कह रही, मैं यहाँ ना रेंजर्स ना एफसी की स्पोक्स पर्सन हूँ, मैं I am not there to you know justify the actions, they should be condemned.
थिंक लेटर। नहीं, लेकिन सिंध हुकूमत उन्हें बुलवा रही है तो उसका तो आपको Justify करना है।
जहां पर वो उन्होंने घटिया हरकत करी, they should be condemned.
आपको
लेकिन इंडिविजुअल एक्शंस पे आप पूरे के पूरे इदारे को जो वाइप ऑफ करके नहीं कंडेम नहीं कर सकते, ये भी गलत चीज़ है।
नहीं नहीं, वो नहीं कह रहा, वो कह रहा है उनका ये काम नहीं है शहरी इलाकों पे आके पुलिसिंग करना। वो ये नहीं कह रहा कि उनका जो काम है वो वो करें।
नहीं है, नहीं है। लेकिन जब आप पौने दो करोड़ की आबादी में आप जब कार्रवाई चाहते हैं तो ना पुलिस काफ़ी है ना रेंजर्स काफ़ी, तो और कहीं से तो स्ट्रेंथ लाएंगे ना भाई।
तो क्या करें इसके, इसका भी आप जवाब दें ना कि हर हर लेवल पे तो नाअहल है हुकूमत, तो फिर क्या करें?
जब आप एएनपी की तरफ सुनते हैं फौज ले आओ, फौज ले आओ,
मैं आपको एक बात बताऊं, मैं और ये शायद मज़ाहिया लगेगा, मेरे एक दोस्त के घर पे फ्रंटियर कंस्टेबलरी के लोग तैनात थे, उनके घर से बकरीद का ज़माना था, गाय भाग गई थी, तो उनका कसाई गाय के पीछे भाग रहा था और वो आवाज़ लगा रहा था कि ये भाग गई, और जैसे ही फ्रंटियर कंस्टेबलरी वाले को आवाज़ आई उसने एक गोली मार दी,
हाँ
किसको, गाय को या जो उसके बीच?
गाय को, मर गई।
अच्छा, गाय को।
उसका फर्स्ट इंस्टिंक्ट ये था, भाग रही है,
तो that's how they are trained,
that's it, it's over.
या but but
that is the training,
तो आप Karachi ला रहे हैं उन्हें
in an urban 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 political जहां मेस क्रिएट हो चुकी भी हो वहां तो ये और ज्यादा।
they are commandos, they are trained. आपको तो मैं तो ये मैं तो ये कहती हूँ कि आपको आपकी जो एलीट फोर्सेस में जो लोग हैं, जो आपकी रेंजर्स में हैं, जो पुलिस में हैं, जैसे उनको भी आपको एक ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है। You have to train those people वक्त
बिल्कुल बिल्कुल।
भाई, उनका काम ही ये नहीं है।
और हालात के मुताबिक।
ब्रेक लेंगे Shrmila साहिबा। आप देखिए रेंजर्स, रेंज रेंज से रेंजर्स कि जो रेंज वाले इलाके हैं जहाँ पे हुकूमत की रिट एस्टैब्लिश करने के लिए आपको रोमर्स, मतलब एक ऐसे लोग चाहिए जो बेडविन्स की तरह रहते हों, आपकी हिफाजत करते हों। फ्रंटियर कंस्टेबलरी, सरहद की कंस्टेबलरी, इनका काम होता है हर चीज़ को दुश्मन, सस्पेक्ट, सिविलियन, सिटीजन नहीं होता इनका काम। और ये जो कर रहे हैं ये भी मतलब बहुत अच्छा है, जो इतना ट्रेन हो गए हैं विद टाइम। कभी कभी गोलियां मार देते हैं इंसानों को, जानवरों को। आप देख रहे हैं agenda 360, back with you after break.